और ये है वो जगर जहां मैं रात को रुका था तो ये है टेंट, ठंड काफी लगी रात को अब रुखाऊ टार्गेट पता है ना आपको, तांदी जाना है, 25 किलोमेटर है यहां से सामने माल स्टोन है, लिखा है तांदी 17 किलोमेटर तो अभी तक हम 7 किलोमेटर आ चुके हैं सिसू से, दुपैर के 12.30 का वक्त हो चला है और सफर अभी जारी है, पाउं के नीचे के जो तलवे हैं वो जमीन पर रखते ही बता देते हैं अब एक्सेस हो गया तुमारा, अब थोड़ा रेस दे दो, आज वेसे भी मैने सेंडल पहने हुए हैं तो थोड़ा तकलीफ जादा हो रही है 4.30 हो चुके हैं सामने माइलस्टोन उसके अशाब से तांदी है 10 किलोमेटर अभी और सही लग रहा ना, ये गाओँ मने जो माइलस्टोन लिखा है, लिखा है के तांदी 7 किलोमेटर है सामने ये सुरज उसपाठ के पीच'RE ही चिप रहा नहें गुड बारिंग दोस्तों आज है ट्रिप का तीसरा देन जगह है सीचू आज हम जाएंगे तांदीबर जो के यहां से 25 कृट दूर है और यह है वो जगह जहां मैं रात को रुखा था तो यह है एंट ठंड काफी लगी रात को अभी उठाओं समगे 6 बच के 40 मिरट हो चुटे है सन्राइज हो गया है लेकिन पहाड के पीछे है धूप आप देख रहे हैं सिर्फ उन पहाड के ऊपर है वहां पर वो धूप है कुछी तेर में यहां पर भी धूप आ जाएगी और खुब्सुरे जगल लेकिन ठंडा भी बहुत है हद से ज्यादा ठंड है रात भर ठंड लगते रहे हैं आगे क्या होने वाला यह नहीं पता सुबह के साथ बज़ें दोस्तों और यह बन रही है हमारे लिए कॉफी तो जी आट बज चुके हैं अपनी पैकिंग गई है हो धूप अच्छी निकल आई है अब बस जाने की तैयारी है टार्गेट पता है ना आपको कांदी जाना है 25 किलोमेटर है यहां से तो जी दुस्तों पूरे 10 बजे हैं सिसू से वाक शुरू कर दिया है सिसू में आपको हजार या पंद्रहसोर रुपे में डबल ओक्यूपेंस के साथ बहुत सारे ओप्शन्स बिल जाएंगे आप यहां ठार सकते हैं रात में करें रार सकते हूं सकते हैं इनका नाम पवन है और ये निपाल के रहने वाले हर साल महीं में यहां आते हैं और अक्टूबर तक यहां पर उखते हैं यह जगे देख रहे हैं इस जर्ने के साथ से चलके उपर जाएंगे उपर खेत हैं आपके हैं खेत में यहां पर चारी सबजी होगती हैं मटर, गाजर, गोभी और अलू और छे मिने खेती होती है तो पिछले 2-3 किलोमेटर से मैं और पावन माम है पावन नहीं है पावन और मैं साथ में चलके आ रहे थे तो कावी सारी बाते हमने की हैं तो अभी इनका रास्ता उजर से निकल जाएगा और मैं बढ़ूंगा आगे की तरफ ठीके पर भाई अच्छा लगा मिलके अपसे ध्यान रखिएगा कभी किस्मत में र तो सुबह से चलके हम पांच किलोमेटर यहां पहुंच एक छोड़ा सा हॉल्ट ले रहे हैं पांच किलोमेटर की स्पैन में हमने एक भी ब्रेक नहीं लिया और डेर गंटे से चल रहे हैं दस बुजे स्टार्ट किया था साड़े ग्यारा हो चुके इस रूट के कुछ खास जाना है तांडी तांडी इंग्लिश में और तांडी यहां की लोकल भात सामे या हिंदी में करे आप तो तांडी जा रहे है और अभी 19 किलोमेटर ओर चल लए है थोड़ा सा रिफ्रेश्मेंट लेकर बढ़ेंगे आगे सामने माइल स्टोन है लिखा है तांडी 17 किलोमेट तो अभी तक हम साथ किलमेटर आ चुके हैं सिसू से दो पैर के साड़े बारा बजे का वक्त हो चला है और सफर अभी जारी है टेरन बदल गया थोड़ा सा जैसे आप सुलिंग क्रॉस करते हैं तो सुलिंग क्रॉस करने के बाद प्लांटेशन तो है लेकिन हाइट कम हो गई है और सामने जो पहाड़ है वो उन पर स्नो दिखने शुरू हो गई यह खास बात है यहां पर अच्छा लग रहा है शांदार से एक्सपीरियेंस है तो टेकनिकली हम अभी तक ढाइगंटे ही चले है और डाइगंटे में उनने सा जाना सकते ही हांगि यहां के नी ऑनकी यहां दोलने cœur यह वह होगे इस तरफ से ले की तरफ मैं लेडरा लेलो चैरी है हां प्रिकोट सॉहर्ड फुलम बोलते पता नी क्या रेट वगेरा है क्या है इनका यह तो पूरा डबा है नहीं चाहिए एक तीस वाला देदा मुझे लेंगे लॉंग वाला ब्रेक क्योंकि यह करीब करीब 40% कंप्लीट हो जाएगा आज के टार्गेट का निचे आपको देखना चाहिए पूरा यहां पर खेती होत ग्रीन के उपर यह देखो सुनो कवर माउंटेन है एक्सलेंट व्यू है मौसम बाद अच्छा है दूप की गर्मी है तो हवा के ठंडग भी है शांदार एक्स्पीजिएंस 10 क्लमीटर का टार्गेट कूरा कर लिया तक 15 किलोमेटर के दो हमने स्ट्रेच देख लिये यह तक और 15 क्लमीटर भी और जाना है तो मतलब हुआ तो मतलब हुआ 55 म्लमीटर की 3 स्ट्रेच और लेने है टाइम हो चुका है इस वक्त दो बजे का दस बजे निकले थे चार घंटे चार घंटे में दस किलमेटर हमने कर लिया है थोड़ा रेस्ट करेंगे कहीं चाहों देख करके यहां तो धूप बहुत है इस जगह में नहीं रुक रहे ब्रेक लेने के बाद अगला 15 km का स्ट्रिक स्टार्ट करना है पूरा का पूरा सिनिक रूट है आप यह पहाड देख सकते हो नीचे हर्याली और खेद देख सकते हो इस तरफ हरी और सफेद और काले तीनों रंग के पहाड देखेंगे और यह है नेशनल हाईवे जो जा रहा है लेत यह सामने का व्यू देखो आप है ना शांदर लहरा कर जाते हुए सड़क कैसी लगरी सड़के पर वो रास्ता और फिर वो सड़क एक और नीचे नदी भी लहरा कर आ रही है ऐसी पहाड है जरने है नदी है सब कुछ एक ही पिक्चर में एक ही फ्रेम में कहां दिखता है एक डॉगी भी है तो जी यहां पर बैठ करके 45 मिनिट का रेस्ट लेने के बाद अब सफर वापस शुरू किया जा रहा है तो बसे 10 किलमेटर वाक कर चुके अभी तर यह बंग ढाबा दिखाई पड़ा था त अंडी अब यहां से है सिरफ बारा किलो मिटर तो बारा और जाना है बस हो जाएगा देरे देरे साड़े तीन बच्चु के हैं वैसे वोड़ ब्यूटिफुल व्यू रोटन करते ही यह शांदार नजारा दिखा देखिये हैं है न शांदार सामने माइलस्टोन पे लिखा है तांदी 13 किलोमेटर है और किलोंग 20 किलोमेटर यहां से एक और किलोमेटर कंप्लीट कर लिया है रेस्ट करने के बाद सड़क तो बहुत अच्छी है चलते जा रहे हैं और मजा बहुत आ रहा है ठकान के मारे बुरा हाल है पाउं में पर यह खुबसूरती ऐसी है कि रुकने का नामिन ले रहे हैं जहां हर कदम के साथ बदल जाता है कुछ ना कुछ साड़े चार हो चुक है और सामने जो माईस्टोन है उसकी हिसाब से तांदी है 10 किलोमेटर अभी और बीच में जगा रुके थे और वहां रुक करके पराठा खाया और एक निम्बू पारे पिया परिक्षा की घड़ी है अच्छी बात यह है कि आगे पूरा डाउन है 10 किल सब टाइम बता सकता है यह लूप की तरह लग रहा है आपको सही लग रहा है ना यह गाओं कितने प्यारे से घरे नो किले मिटर हो जाना है आमने जो माईस्टोन लिखा है लिखा है कि तांदी साथ किलोमेटर है सामने यह सुरज उस पाहड के पीछे छिप रहा है और इस माईस्टोन के कम्प्रेट होने के पाथ तो कोशिश है कि जब तक संसेट ना हो जाए ठंड ना हो जाए हम वाक करते रहें लो जी पांच किलोमेटर रह गया है और उपर पाढ़ के अभी धूप नजर आ रही है क्योंकि संसेट हुआ है इस पाढ़ के पिछे जो परफ स है शयाद वहां कुछ रहने को मिल जाएं नहीं मिलेगा तो आगे जाकर देखें कितने अच्छे हैं यहां पर वह घर है किसी का जिसके खेट है शयाद उसके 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 अधर संसक्ट हो रहा है और यह पहाड ऊपर नीचे यह खेट अच्छी जगह है बहुत प्यारा लग तो यह बैस आब है 15 सुर कोई में टैंक बता रहे हैं सामने खड़े जो है और होमस्टे का तूसता हूं कितना है यह रहने के लिए इसको चाहिए होता रूम हाँ चैच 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 वहां ही बाहर लगा लोगने अपका होमस्टे किस नाम से चंद्रभागा के नाम से पर चंद्रभागा के नाम से इनका हॉमस्टे है और गाड़ी लेक्या है अपका नाम क्या है तो उपर जो गाउं में तांडियम वहा पहुचने है भी ने ने ये घुषाल गाउं अपकर विल्कुल बिल्कुल उसी को तो करोज कर आ गया इसम सड़कता है तो ये ठाकूर द तो एक भागा भी खली है एक चंधर भागा है कि दिए यह परह से जोऊऊ है तो यह चंधर आप नदी चंधर भागा दो नदी के नाम सी कुछ मुटग है और जहां संगम होता है वहां से चंधर बागा रिवर बन जाता है तो फॉर्ट पहूंच गया है वो जो आपको ग्रीन वाला बेल्डिंग ने जरा रहा है वो है चंद्रभागा यहां होंस्ते अच्छा गैस तो और भी है काफी ने ने जिया ने तोड़ा साफ सपरी चलावा था अच्छा उसका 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 इस बाड़ी थी ना च्पी के नंबर तो मैंने सुचा श्यद है वाव देखे व्यू देखो आप सही है जी मजारे देखो मैंने का नंबर देस्क्रिप्शन में दूँगा आपको कॉल करके वह हूं बाई को पोँचाना यह अच्छी जेक है यह अच्छा जी क्या आप बहात है पुरा ट्रेडिशनल लूक है यह बुखारी बोलते हैं आप जाती यह पानि वेरा यह करभ हो जाता है और यह सट इस इंडिन बहुत बढ़ी है यह तो यह तो बहुत बढ़ा रुब यह तो यह एक बैडड इधर है एक दूसरा बैट इधर लगा हुआ है और यह देखो क्या शाइन कर रहा है बहुत अच्छे अच्छे बनाया आपने अच्छा एक यह वाला रूम है रूम सारी अच्छे है और बड़े बड़े रूम बना के रखें आपने जो जो रूफ है वो भी वूडन वाला है वोल पे बड़े लगा है आपने सही बात है मुझे तो अच्छी लग रही है तो ओनलाइन बुकिंग का अप्शन नहीं आपकी पूसोंबाई ओनावाना सब मिल जाता है आप अच्छा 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 रिफ्रेश्मेंट के लिए दर आ सकते हैं और कीचन यह आपका जहां खाना आने का सोच रहे हैं और तांडी की तरफ का भी रूठने का प्लान बले तो तांडी ब्रिच से आपको गोशाल विले जाना है और यह डेड़ किलोमेटर है बस ज्यादा है नहीं और फिर आप यहां पहुंच जाएंगे तो जैनुएन प्राइस है नंबर आपको मैं या तो इस तरह भी देखो लुक एट कैसे पाड़ है लग गया है हमारे टेंट थोड़ा से डाक है तो आज कर वीडियो यहीं पर उजे लेकर एंड कर देना है चाहिए आज हम निकले थे सिसू से और 25 किलोम्टर का वॉक करके पॉंचे थे तांडी तो यहां पर मैंने बाहर लगा है टेंट यह हमस्टे है मेरी जो को ट्रेवलर है उन्होंने अंदर रूम में स्टे किया है और मैं तो मिर्शा कि टेंट मेरुआ हूँ थोड़ा डाक है तो पस अब जाके डिनर करना है और उसके बाद सो जाना है आज के सरीज में इतना ही है इस सरीज के नाम सोचा है मैंने तो यही नाम बहने वाला स्रीज का आज थाड़ दे पे सोचा है, मिलेंगे जल्दी ही गुड़नाइट दोस्तों, ख्यादे की अख्यादा